Welcome back to the Maths Warriors guys. आज हम लोग बात करेंगे, जैसा कि आज आप लोगों ने थंबनेल पर देख लिया है, पिछला वीडियो आपने देखा पोस्ट प्रेफरेंस पर था। जो बच्चे बोल रहे हैं सर 2018 का प्रेफरेंस बताइए, बेटा मेरा केवल उस वीडियो को बनाने का एक पर्पस था, आपको मैं एक मैटर दिखा रहा था, मैटर के बाद किस तरीके से आपको भरना है। मैं जान रहा हूँ कि 2018 में डिपार्टमेंट काफ़ी चेंज हुए हैं, कुछ ऊपर नीचे हुए हैं, कुछ इधर के उधर हैं, लेकिन आप एक चीज़ को समझिए कि उसमें केवल जो मेरा पर्पज है वो आपको एक प्रेफरेंस फॉर्म दिखाना और उसमें किस तरीके से भरा जाता है। भाई इस बार पोस्ट हम कह रहे हैं 46 होंगी, 45 होंगी और उसका वो चेंजेस हो गए होंगे, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा, ऐसा नहीं कि नहीं बनाऊंगा, लेकिन आपको जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ वो उस कॉन्सेप्ट को समझे कि इस तरीके का ही आएगा और आपको इसी तरीके से भरना है। केवल मेरा ये उद्देश्य था, मैं ये थोड़ी नहीं दिखा रहा हूँ कि आपको 2017 का 18 का डीवी है, मुझे भी पता है, लेकिन आपको करना इसी तरीके से, इसी तरीके से आएगा, है ना भाई। कोई भी चीज़ का बेस होता है तो वो पिछले ईयर का होता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि इस बात को आप लोग समझ गए होंगे। अब बात करते हैं इस मुद्दे पर कि जो सर्टिफिकेट का आप लोगों को इशू आ रहा है, ओबीसी एससी सबका, उस पर ही बात करता हूँ। सीधे नोटिस पर ले सकता हूँ जो एसएससी आपको साफ-साफ दे रखी चीज़ें, जो मैंने बताई भी हैं कि प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट, मैंने बोला भी अपने डीवी वाले में कि आपके जो सर्टिफिकेट होंगे प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट के होंगे, तो उसी बात को आप समझ सकते हैं। 7.1 पैरा में लिखा हुआ process of certificate format of certificate, ठीक है। Candidates who wish to be considered against vacancy reserve और seek age relaxation must submit requisite certificate from the competent authority, ठीक है, इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट जो इन्होंने दिया इनके नोटिस में। Whenever such certificate are sought by concerned regional office at the time of DV, जब आपका डीवी होगा, जब ये सारे आपके डॉक्यूमेंट देखे जाएंगे, जो आपका मतलब जैसे आपका सीआर में हो रहा तो वहाँ पर जैसे आपका देखा जाए जो रीजनल ऑफिस होगा वो कहने का उनका मतलब है। Otherwise their claim for SC, ST, OBC, PW, SM status will not be entertained and their candidature will be considered UR. आपके पास कुछ बच्चे अभी मुझसे पूछ रहे थे कि सर अगर ये सर्टिफिकेट नहीं, कुछ ये कमी जो भी है, उनकी कोई भी कमी अगर है ही नहीं, मान लीजिए सपोज दैट, तो वो जर्नल में काउंट किए जाएंगे, ठीक है। बात को समझना, आपका रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। आप अंडर अनरिजर्व रिलेवेंट कैटेगरी में तुरंत चले जाएंगे, ठीक है। The formats of the certificates are annexed with the notice of examination, जो आपका फॉर्मेट होगा सर्टिफिकेट का, नोटिस ऑफ हिज एग्जाम सब दिया हुआ है उसमें। The certificate of disability issued under the person of disability, जैसे किसी के पीडब्ल्यूडी का बंदा तो वो अपना जाके चेक सकता है क्या क्या है। ये देखिए एक्ट 1995 और आखिरी में लिखा हुआ certificates in any other formats are liable to be rejected. और किसी अगर आप फॉर्मेट बना रहे हैं, उन्होंने एक फॉर्मेट दिया, प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट, उसी में आप लोगों को बनाना है। अगर आप उसमें नहीं बना, अगर आप उसमें नहीं बनाते हैं तो आपको बाहर भी किया जा सकता है, ठीक है, मतलब आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, बाहर के आप जनरल में चले जाएंगे तुरंत, ठीक है, बाहर नहीं किए जाएंगे। और देखिए क्रूशियल डेट, निर्णायक समय for claim S C S T O B C E W S P W, E W S का भी लिखा है, कुछ बच्चे ई डब्ल्यू एस की भी मुझसे बार बार पूछ रहे हैं। E W S, P W D, E S M status will be closing date for receipt of online application. जब आपका एप्लीकेशन भरा जाता है उसी के जो लास्ट डेट होती है, बात को समझना, वहां तक का होना चाहिए, मतलब क्लोजिंग डेट के पहले का बन के आपका आ जाना चाहिए। उसके बाद ये नहीं, आप मान लीजिए एक कॉन्सेप्ट को सीधे समझिएगा, मान लीजिए आप जिस चीज़ का फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, अब आपने पता है कि मैं ओबीसी हूँ, आप किस बेस पर कह रहे हैं कि ओबीसी, आपको पता है कि आप ओबीसी हैं, लेकिन गवर्नमेंट आपको तभी माने, मानेगी जब आपका उसका एक फॉर्म, मतलब एक आपके पास क्या होगा, डॉक्यूमेंट होगा, तभी तो मानेगी, ऐसे तो मानेगी नहीं। इस वजह से उन्होंने ये दे रखा है कि उस तारीख तक आपका होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो आपको रिजेक्ट किया जाएगा, आप जर्नल में तुरंत चले जाएंगे। लास्ट लाइन लिखी हुई है, person seeking appointment on the basis of reservation of OBC must ensure that he she process the caste community certificate does not fall in creamy layer on the crucial date. ठीक है, ये सारी चीज़ें उन्होंने दे रखी, तो उम्मीद करता हूँ कि आप बात समझ गए होंगे। जो मुझसे पूछ रहे कब से कब तक का, उन्होंने साफ-साफ बोला है कि नोटिफिकेशन जब आता है क्लोजिंग डेट तक आप अपना बनवा सकते हैं। जैसे अभी एसएससी के सीएचएसएल 2020 के भर जाए तो वहाँ से पहले का आपका होना चाहिए, बस खत्म बात, उससे और उन्हें कोई लेना देना, उन्होंने फॉर्मेट भी दे रखा, उसी फॉर्मेट में होना चाहिए। इन सारी चीज़ों को आप लोग समझ गए होंगे, प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट, उम्मीद करता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप तुरंत कर लें, क्योंकि आपको मैं अगले वीडियो में फॉर्मेट are पूरा बता।